हेलो साथियों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल AARTI CLASSES में। उम्मीद करते हैं कि आप लोग अपना टेस्ट जो दिए अभी ग्यारह बजे वो बहुत अच्छे से दिए होंगे और आपका मार्क्स भी बहुत अच्छा से आया होगा, ठीक है। लेकिन उसमें एक गलती हो गई थी हमसे कि आपका एक क्वेश्चन मिसप्रिंट हो गया था, ठीक है। तो क्वेश्चन ये था कि जो राष्ट्रपति पर महाभियोग जो चलता है तो वो अनुच्छेद इकसठ के चलते चलता है, ठीक है, अनुच्छेद इकसठ के माध्यम से चलता है, ठीक है, उन पर लगाया जाता है। लेकिन हमने उसका आंसर बासठ बता दिया था, ठीक है, जो कि आंसर में क्वेश्चन संख्या इक्कीस से आप उसको सही कर लीजिएगा, सुधार लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आज का अपना क्लास शुरू करते हैं, जो कि हमारा क्लास होगा computer का क्लास होगा, ठीक है, जो airforce navy एसएससी exam में मतलब दो मार्क्स में देखने को मिल जाते हैं, ठीक है, मतलब अधिकतर एसएससी में देखने को मिलता है। लेकिन आजकल जो आधुनिक जो परीक्षा हो रही है एयरफोर्स और नेवी की, उसमें आपको मतलब computer से एक या दो प्रश्न मतलब हल्का फुल्का देखने को मिल मतलब मिल ही जा रहा है, ठीक है। तो हम हल्का फुल्का ही पढ़ेंगे, पूरा अंदर तक नहीं जाएंगे computer के बारे में, ठीक है। जो पूछता है सिर्फ वही पढ़ेंगे, ज़्यादा कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है computer में, ठीक है। और आप लोग सीरीज़ तो आप लोग जानते ही होंगे कि जो आ, सुबह वाला सीरीज़ चल रहा है हमारा जीके का, करंट अफेयर का और वो कैब का, जो आज अपलोड नहीं कर पाए क्योंकि आज संडे था, तो कल से आपका आ, एक नया सुबह के साथ आपका वो वीक थर्ड चलेगा हमारा, ठीक है, वीक थर्ड चलेगा। जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है वो ज़रूर करें और इसको शेयर ज़रूर करें। बाकी साथियों को अपने बताएं कि यहाँ पर computer की, एयरफोर्स की, नेवी क्लासेस स्टार्ट हो चुके हैं। तो, तो चलिए साथियों आज का क्लास अपना शुरू करते हैं, computer के बारे में जानते हैं आखिर computer क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। लिखा है फैक्ट्स अबाउट computer. हम वही पढ़ेंगे जो हमारे एग्जाम में पूछा जाता है, ज़्यादा कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है आपको इसमें, ठीक है। computer सब पहले जानते हैं computer क्या है। computer शब्द की उत्पत्ति अंग्रेजी भाषा के कंप्यूट शब्द से हुई है। इसे हिंदी में गणना करना या संगणक बोलते हैं, ठीक है। computer के पितामह चार्ल्स बेबेज को माना जाता है। ये एमसीक्यू क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि computer के पितामह किसे माना जाता है, तो यह चार्ल्स बेबेज को माना जाता है, ठीक है। और एक और क्वेश्चन बनता है इसमें कि विश्व का प्रथम इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल computer का नाम एनिक था। क्या था? एनिक था, ठीक है, N E N I S E था, ठीक है, एनिक था, ठीक है। आप इसको याद कर सकते हैं, ठीक है। अब उसी को इंग्लिश में लिखा गया है, लिखा गया है कि the term computer has its origin in the computer language of English, make it संगणक in Hindi. Charles Babbage father of the computer, world first world's first digital computer is ENIAC, ठीक है। यहाँ पर डॉट नहीं रहेगा, ये ये डॉट नहीं रहेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। लिखा है कि computer के तीन प्रकार होते हैं। अब ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि how many types of computer, आपके एग्जाम में मतलब एक नंबर क्वेश्चन पूछ सकता है कि how many types of computer. तो there are three types of computer, digital computer, analogue computer और हाइब्रिड computer. लेकिन आपको सिर्फ इन्हीं तीनों के बारे में पढ़ना है, इसका डेफिनेशन नहीं पढ़ना आपको। अब ये नहीं पूछा पूछेगा कि डिजिटल का डिजिटल computer का मतलब क्या होता है, डिजिटल computer का फुल फॉर्म बताइए, ये बताइए, उसका परिभाषा क्या होता है, ये नहीं पूछेगा आपको। बस ये पूछेगा कि computer कितने प्रकार के होते हैं, उसमें ऑप्शन दे देगा तीन चार पाँच छः, तो कितने प्रकार के होते हैं, तो computer तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन? डिजिटल, एनालॉग और हाइब्रिड, ठीक है।
अब देखिए, अब एटीएम आप लोग सुनेंगे कि एटीएम से पैसा निकालते हैं हम लोग, तो एटीएम का जो होता है कि उसका आविष्कार किसने किया था? तो एटीएम का आविष्कार जॉन सेफर्ड बोर्नस ने किया था, जॉन सेफर्ड बोर्नस ने किया था। और एटीएम का फुल फॉर्म क्या होता है, इसका पूर्ण रूप क्या होता है? तो ऑटोमेटेड टेलर मशीन इसका पूर्ण रूप होता है, ठीक है। और एयरफोर्स में एक नंबर का और नेवी में दो नंबर का आपका पूर्ण रूप पूछा जाता है, मतलब फुल फॉर्म पूछा जाता है, ठीक है। जैसे एनडीए हो गया, इंडिया का फुल फॉर्म हो गया, सी सी डी का फुल फॉर्म हो गया, एच टी टी पी का फुल फॉर्म हो गया, ठीक है। तो ऐसे ज़्यादा मतलब भारी नहीं पूछेगा, आसान ही पूछेगा, लेकिन ऐसा पूछेगा कि आप उसमें कंफ्यूज कर जाइएगा। तो हम सिर्फ इस computer के क्लास में वही चीज़ करेंगे जो आपके पूछा जाएगा एग्जाम में, ठीक है। अब बढ़ते हैं, लिखा है कि अब देखिए आप लोग रोज़ एसएमएस भेजते हैं किसी को, व्हाट्सएप एसएमएस भेजते हैं, आ, मतलब टेक्स्ट एसएमएस भेजते हैं, तो उसका एसएमएस का फुल फॉर्म आखिर होता क्या है? तो एसएमएस का फुल फॉर्म होता है शॉर्ट मैसेजिंग सर्विस। क्या होता है? शॉर्ट मैसेजिंग सर्विस का फुल फॉर्म होता है। अब देखिए W L L, W double L, इसका मतलब होता है वायरलेस इन लोकल लूप। अब इसके बारे में जानने की आपको ज़रूरत नहीं है, इसके बारे में तो मैं मतलब इसका इसका पूरा चिट्ठा पूरा खोल कर रख दूंगा मैं इन दोनों के बारे में, लेकिन इसके बारे में उसका उससे आखिर क्या फ़ायदा आपको, जब वो एग्जाम में पूछेगा नहीं तो आखिर आपका उस देखने से क्या फ़ायदा, उसको पढ़ने से क्या फ़ायदा, ठीक है। तो आप बस इसका फुल फॉर्म याद याद रख लीजिए, ठीक है। अब देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है कि how many language of computer, मतलब computer के कौन कौन लैंग्वेज है, कितने लैंग्वेज है, कौन कौन लैंग्वेज, ठीक है। तो computer की लैंग्वेज देखिए, basic, C, C double plus, Pascal, Fortran, COBOL, Java, E T C ऐसे इसको आ, इसके लैंग्वेज है, ठीक है। कौन कौन है, आप इसको अच्छे से आप, अगर आप नोट्स बना रहे हैं computer के, तो computer का नोट्स आप अच्छे से बनाइए, क्योंकि आ, सिर्फ आपको एयरफोर्स और नेवी नहीं, बाकी सारे एग्जाम में भी आपको computer देखने को मिल रहा है, ठीक है। और मैं मैं ये बार बार बोल रहा हूँ, ठीक है, कि बाकी सारे एग्जाम भी computer देखने को मिल रहा है, इसका मतलब जो इसका लैंग्वेज है वो बहुत ही, इसके लिहाज से बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाएगा। जो computer का लैंग्वेज है बहुत ही अच्छा, मतलब इसके महत्वपूर्ण हो जाएगा, तो आप इसे याद कर लीजिएगा, ठीक है। ऐसे चार गो ऑप्शन दे देगा कि पूछेगा कि इसमें से computer का लैंग्वेज कौन नहीं है या फिर कौन है, तो आप कंफ्यूज कर जाइएगा। अब दे देगा पास्कल, तो पास्कल क्या, उसको क्या मापते हैं फिजिक्स में, तो इससे दाब मापते हैं, ठीक है, दाब मापते हैं। लेकिन आपको देगा computer से एक क्वेश्चन पूछ देगा कि भाई आ, क्या पास्कल computer की एक भाषा है, हाँ या नहीं, तो आप क्या मारिएगा, आप नहीं मारिएगा अगर आपको नहीं पता हो तो, ठीक है। तो इसको अच्छे से याद कीजिए इसको। अब देखिए ये तो सिंपल सी बात है बात है कि computer brain is called CPU. Computer के उसको मस्तिष्क को क्या कहते हैं, तो सीपीयू बोलते हैं, ठीक है। अब सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है, तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू का फुल फॉर्म हो जाता है, ठीक है। अब यह भी पूछ सकता है कि भारत में निर्मित प्रथम computer क्या था, तो उसका नाम क्या था, तो सिद्धार्थ नाम था। प्रथम computer का नाम सिद्धार्थ था। Name of the first computer manufacture in India is was was Siddharth, ठीक है। तो इसका नाम क्या था, सिद्धार्थ था, ठीक है। अब देखिए अब क्वांटम क्या है? तो क्वांटम एक प्रकार का सबसे तेज़ गति वाला computer है, ठीक है। क्वांटम एक प्रकार का सबसे तेज़ गति वाला computer है। अब देखिए, आप देखते होंगे कि रेडियो में, computer में या फिर अपने मोबाइल फ़ोन में एक चिप लगा होता है जो काला काला होता है और चिप लगा होता है, ठीक है। तो उस वो चिप आखिर बनता किस चीज़ का है? ये एयरफोर्स का, नेवी का फेवरेट क्वेश्चन है कि आईसी चिप किस चीज़ से बनाए जाते हैं? तो ये सिलिकॉन से बनाए जाते हैं। किस चीज़ से? सिलिकॉन से बनाए जाते हैं, ठीक है। और सिलिकॉन क्या है? तो एक अर्धचालक है। क्या है? अर्धचालक है सिलिकॉन, ठीक है। Computers IC chips made are made from silicon. अब आईसी चिप क्या होता है? तो आईसी चिप का फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड सर्किट। क्या होता है? इंटीग्रेटेड सर्किट इसका फुल फॉर्म होता है। अब साथ साथ फुल फॉर्म भी कंप्लीट करते जा रहे हैं हम लोग computer से रिलेटेड, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। लिखा है कि ओ एम आर। अब आप लोग जब जब ऑफलाइन एग्जाम देते थे, जैसे कि अभी भी एनडीए का एग्जाम ऑफलाइन ही होता है, तो उसमें ओ एम आर आपको सीट दिया जाता है, ओ एम आर सीट दिया जाता है। तो आखिर ओ एम आर का फुल फॉर्म आखिर होता क्या है? तो ओ एम आर का फुल फॉर्म होता है ऑप्टिकल मार्क रीडर। क्या होता है? ऑप्टिकल मार्क रीडर इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। अब मैं जो बात आपको बताने जा रहा हूँ, ये airforce, navy, एसएससी, बैंकिंग किसी का एग्ज़ाम हो उसमें ये पूछता है, बस इतना याद रख लीजिए आप लोग, उसमें ये पूछता ही पूछता है, ठीक है। अब पूछे कि एक बाइट बराबर कितने बिट होते हैं, या फिर एट बिट बराबर मतलब आठ बिट बराबर कितने बाइट होते हैं, या फिर पूछेगा एक हज़ार चौबीस बाइट बराबर कितने किलो बाइट होंगे। तो आप इसको अच्छे से ध्यान रखिएगा कि एक बीट बराबर आठ बिट होते हैं, एक बाइट बराबर आठ बिट होते हैं, और एक किलो बाइट मतलब के बी क्या होता है? के बी, किलो बाइट। एक किलो बाइट बराबर कितना होता है? एक हज़ार चौबीस बाइट, एक हज़ार चौबीस बाइट। अब देखिए, अब एक मेगा बाइट मतलब एक एम बी इज इक्वल टू कितना होता है? तो एक एम बी इज इक्वल टू होता है एक हज़ार चौबीस किलो बाइट, ठीक है। एक एम बी इज इक्वल टू एक हज़ार चौबीस किलो बाइट। अब, अब सबसे बड़ा मात्रक है गीगाबाइट, सॉरी मेगाबाइट, ठीक है, मेगाबाइट सबसे बड़ा मात्रक है। तो देखिए गीगाबाइट, एक गीगाबाइट मतलब एक जी बी बराबर कितना एम बी होता है? एक जी बी बराबर कितना एम बी? तो दस हज़ार चौबीस, सॉरी एक हज़ार चौबीस एम बी, ठीक है। एक जी बी बराबर दस हज़ार चौबीस एम बी। और देखिए ये जो ऐसे मतलब क्वेश्चन ऐसे पूछ सकता है कि एक हज़ार चौबीस बाइट बराबर कितना किलो बाइट होता है, या फिर ऐसे क्वेश्चन पूछ सकता है एक हज़ार चौबीस किलो बाइट बराबर कितना मेगा बाइट होता है। तो ऐसे क्वेश्चन घुमाकर पूछ सकता है। तो आज के लिए हमारा क्लास यहीं तक रहा। Thanks for watching, share and subscribe. अगर आप अभी तक आ, सुबह वाली मॉक टेस्ट नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए इसको। और ये क्लास आपको संडे को रोज़ मिलेगी, रोज़ संडे को मिलेगी, ठीक है। मतलब हर एक संडे को, रोज़ संडे थोड़े आता है, हर एक संडे को क्लास मिलेगी आपको, ठीक है। तो हमारे साथ नियमित बने रहें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो ज़रूर करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये क्लास कैसा लगा। जय हिंद, जय भारत।